नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल माई गार्डन टाइम में। और देखिए, आज हम बात करेंगे cockscomb की। ऐसे ये देखिए कितना सुंदर प्लांट है और इसके फ्लावर देखिए कितने सुंदर हैं। ये देखिए बिल्कुल मखमल जैसा होता है ना, जैसे वेलवेट होता है, बिल्कुल वैसे ही लगते हैं ये देखने में। बहुत सुंदर प्लांट होता है ये। ये देखिए फ्रेंड, इनकी हाइट तो बहुत अच्छी जाती है, बहुत अच्छी, मतलब जितना इनको ग्रोथ अच्छी मिल जाए तो इनकी हाइट आराम से चली जाती है, तीन तीन फुट तक तो आराम से जाते हैं और उससे लंबे भी चार फुट तक भी हाइट जाती है इनकी। ये देखिए कितना सुंदर प्लांट लग रहा है, ये बहुत सुंदर लग रहा है। ये देखिए बिल्कुल बिल्कुल बहुत, आप छुइए ना बिल्कुल जैसे मखमल होता है, बिल्कुल वैसे ही लग रहा है। तो बस इनकी थोड़ी, इनकी जो है बस ये देखिए, इनको मैंने जो है देखिए लगा रखा है और काफ़ी लंबी हाइट गई है। देखिए ये टंकी है ना पानी की, उसको काट के उसी में मैंने इसको लगा रखा है। तो ये देखिए और बहुत आराम से ये देखिए इसमें मेरा टंकी में आराम से चल रहा है और इसकी ग्रोथ इतनी अच्छी हो रही है और पूरा पेड़ मेरा देखिए फूलों से भरा हुआ है एकदम। तो आप ये देख, ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। बस इसकी थोड़ी केयर करिए, अगर आप इसकी केयर करेंगे तो ये आपके गार्डन में मतलब पूरे साल इसकी आराम से फूल देगा। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ सर्दियों में ही फूल देता है, आप गर्मियों में भी इसकी केयर करिए तो गर्मी में भी ये फूल देगा। हाँ, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ फ्लावरिंग होगी इसमें। तो बस इसको थोड़ा सा केयर की ज़रूरत है, केयर करिए तो बहुत सुंदर लगेगा ये प्लांट आपको। इसमें आप एक जो ये प्लांट है ना, इसको आप जो है सर्दियों में तो बढ़िया है कि आप इसको चार घंटे पाँच घंटे तक आराम से धूप दे सकते हैं, लेकिन गर्मियों में इन्हें आप जैसे जून जुलाई की जो गर्मी होती है उसमें आपको बचा के रखना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये सीड्स देख रहे हैं, ये देखिए इस प्लांट में आपको सीड दिख रहे होंगे। ये देखिए, ये देखिए जहाँ पे सफ़ेद ही सी दिख रही है, इसमें यहाँ पे सीड्स जो है वो जो है डेवलप होते हैं। तो देखिए मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये छोटे छोटे महीन महीन से है ना, इन्हीं को कलेक्ट करना है। इनको आप कलेक्ट करके निकाल सकते हैं। देखिए ऐसे इनको हमने निकाल लिया है, ये देखिए। और बस अब इसको जो है अच्छे से जो है इसको साफ़ करके आप इनको दो तीन दिन धूप में रख के सुखा लीजिएगा। उसके बाद आप इनको जो है एक एयर टाइट कंटेनर में पैक करके रख लीजिएगा। तो आप जब भी इसकी आपको जब दोबारा आपको ज़रूरत हो कि हाँ आपकी सीडलिंग करनी है तो आप इसे अपना लगा सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए इसकी लीव्स देखिए फ्रेंड्स, देखिए बीच बीच से ये जो है थोड़ी डार्क सी हो रही है, अभी हरी है, कुछ हरी है देखिए, कुछ डार्क सी हैं। तो जो डार्क सी हैं वो जब तेज सर्दियाँ होती हैं ना तब ये अपना रंग चेंज करने लगती हैं। पहले तो ये हरी रहती हैं, जैसे जैसे सर्दियाँ बढ़ती हैं वैसे वैसे इसका रंग जो है वो चेंज होता है, तो वो भी अपने आप में बहुत सुंदर लगता है।
तो इसको मतलब बस ये, और इसको जो है आप कोई फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो कोई भी फर्टिलाइज़र, सरसों की खली, नीम खली, आप कुछ भी इसको दे दीजिए, पंद्रह दिन पे इसको आप ज़रूर दीजिए। और इसे पानी बहुत कम चाहिए होता है तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि इन्हें पानी कम से कम दीजिएगा। जब जो ये सूख जाए प्लांट तभी पानी दीजिएगा। तो बस आप इसी तरह से इसको करिए और अगर आप इसको कटिंग लगानी है तो आप फरवरी के महीने में इसकी कटिंग लगा सकते हैं, जो आपको पूरे गर्मियों में अच्छे सुंदर फूल देगी। तो बस आप इसी तरह इसकी केयर करिए, देखिए कितना सुंदर लगता है प्लांट। चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं हम। अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.